आप सबी की खुश्यों के लिए प्रार्थ ना करता हूं डाक्टर प्लीज अंदर्स्टेंड मैं सेक्स इस मेल बट मैं जेंडर इस फीमेल ऐसी परिस्थिती में तुम्हें क्या करने को मन करता है मतुकुटि सब कुछ और मेरे नाम को लेकर भी हर एक दिन हर एक पल जब मैं अपने बालों को देखता हूं जब भी मैं जेंस टॉलेट जाता हूं और आदमियों से बात करता हूं बहुत शर्मिन्दा महसूस करता हूं तो अब अपने अंदर तुम किस तरह का बदलाव चाहते हो देखा जाये तो दिल से में अवरत हूँ लेकन शार एक तर पर एक पुरुश मझे शरीर और आवाज से एक अवरत देखना है ओके, we'll get back to you प्लीज वेट आउट साइड थैंक यू तेंक यू Are you sure? Yes, Doctor मातु कुटी मर चुका है और आज से मैं हूँ मेरी कुटी गनी भाई को गाउवे कितना टाइम हो गया है वो कब आएंगे आपको पता है क्या जब से सामान हमारे घर में रखा है तब से रोज शगड़ा होता है मेरे भी घर में रखने के लिए बोला था पर मैंने तो मना कर दिया उसका कोई भरोसा नहीं इस मचली का क्या रेट है दो सो रुपए गनी भाई के वापस आने तक उनका सारा सामान खराब कर देना ठीक है ऐसा कुछ नहीं है मैं इस बार बहुत सुंदर बनाऊंगी गनी अंकल को मैंने प्रॉमिस किया है ये कौन से मचली है मा मांगड़ा है मैरी आंटी ने बता नहीं कि ये मचली बहुत ही हल्दी होती है कुछ भी मत बोलो ये मचली आपको पसंदे मुझे नहीं मुझे तो नहीं खाना इसे बनाते समय मैरी आंटी की excitement देखी है मुझे नहीं देखना हर चीज के लिए न बोलती है जब से महरी आई है तुम्हारा बढ़ता भी बदल गया है ऐसा कुछ नहीं है मा सुनो मशली ले ली है बना दो ज़रा ज़स्ट टू मिनिट्स बेस थोड़ा सा काम है निपटा के आती है प्लीज टाबलेट तो खत्म हो गई तुमने खाई नहीं किया नहीं बूलना क्योंकि ये दवाई खाने के बाद ही तुम्हारा फिगर और कमाल का दिखेगा चलो जल्दी आजाओ तुम साला नहीं बनाओगी तो तनू नहीं खाएगी तनू क्या करें ये चल्दी से आ अज़रा प्लाइब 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 जॉन तुम्हारी तरह ही मातु कुट्टी भी इसी जगे पर जन्म लेकर बड़ा हुआ है आज कल वो मैरी कुट्टी बन चुका इस बात को मैं नजर अन्दाज नहीं कर सकता उसका बाप फिलिप जो हर संडे चर्च आता था अपने बेटे के बदले रूप की वज़े से चर्च में अब तक नहीं आया है उसकी मा और बहन भी उसे ऐसे देखकर बहुत दुखी रहती है जब उसकी अपनोंने घर से निकाल दिया तो उस पर रहम क्यों जिसका कोई नहीं होता उसको साहरा देना इश्वर का पहला करताव्य है इतना ही नहीं मेरी कुट्टी जैसी लड़की को हमारे संगठन ने अपना लिया सभी ने उसको स्वीकार कर लिया तो फिर आप लोगों को परिशानी क्यों है अरे फादर आप समझते क्यों नहीं है ऐसे तो हमारे बच्चे भी बिगट जाएंगे उसने किसी के सामने किसी तरह की कोई बत्तमीजी तो की नहीं है तो बेवज़े की बातों में मत उलजाओ MCA तक की पढ़ाय की है मेरी कुट्टी ने चैनली में विपरो कंपनी में अच्छा जब था वो रिजाइन करके यहां आई है बस सब दिखावा है मेरी कुट्टी को अगले महें ने चर्च के कोईर में पढ़ाई करने का डिसिजन हम ले चुके हैं हम कौन अरे हम मतलब मैं और फादर वैसे मा तो कुट्टी यहां के कोईर में गाना भी गा चुका है तो अब मेरी कुट्टी को भी गाने तो है ना फादर तुम FM तक जाने की बात करे हो ना वैसे News Bulletin का समय हो गया है News Bulletin शुरू करनी है तो आपको वहां कर भाशन देना होगा तो चलिए मेरी दुकान के एड का क्या हुआ अरे रेडी होगे न? इसस्त हम एक वोईस ट्रस लेना बाकि है वह होते ही काम क्पलीट पहले ये प्राब्लम तो सौल होने दो मेरी कुट्टी के मामले में हमें कोई फैसला लेना ही होगा वेरी कुट्टी इस चर्च में आकर प्रार्थना करेगी उसको इस गाउं में किसी भी चीज की जरुत होगी तो उसकी मदद मैं करूँगा यही मेरा फैसला है गुड मॉनिंग, गुड मॉनिंग मेरी कुट्टी, कल रात की नियूस सुनी तुमने क्या बात है अरे, वाट्सव पेप मेसेज किया था न में चीप गैस बन के जा रहा हूँ मैंने ध्यान नहीं दिया कल रात को मैंने दजवारा लोगों को गाइड किया था वन ट्रांस अंद राइट्स, यूट्यूब पे आ जाएगा, मैं लिंक भेजूगा मुझे तुम्हारे बारे में भी वयान देना है अरे, उसमें क्या अंतर है अरे, मेरी कुटी, रुको तो, समझाओ तो मुझे सुसाइटी को तुम्हारा नसरिया पता चलना चाहिए तुम्हारा हाग मिलना चाहिए क्योंकि सर्जरी की वज़े से चेन नहीं केतने अच्छे जॉब को तुम्हें रिजाइन करना पड़ा इस वज़े से रिजाइन नहीं किया था तो फिर? मैरे एम्बिशन की बीची एक रुकावट थी सर्जरी होने तक बे वज़े वहाँ पर रुकना मैं ऐसे तुम्हारा एम्बिशन क्या अच्छा पुलिस में जाना चाहते हो तभी तो मेरी कुट्टी तुमने अपने बाल नहीं बढ़ाए है न ये बाल तो बढ़ जाएंगे सर्जरी को कोशी महिने हुए है हाँ वो तो है हम बाल बढ़ेंगे तो अच्छा लगेगा जब तुम्हारे बाल बढ़े हो जाएंगे तो बड़े सेक्सी लगोगे मेरी कुट्टी वक्किल कुछ दिनों से मैं तुमसे एक सवाल पूछना चाहती थी वो क्या मेरी कुट्टी क्या तुम मुझसे प्यार करते हो सच में मुझे से शादी करोगे वो क्या है कि मैं बच्चा नहीं पैदा कर सकती लेकिन सेक्शुली सेटिस्फाई कर सकती हूं बस मेरे लिए इतना काफी है तुम्हारी फाल तो बातों के लिए मेरे पास समय नहीं है दो बार ऐसी बाते मेरे सामने मत करना नहीं, नहीं, नहीं करूँ थीक, थांक्यू, गुड डे वैसे मैंने दिल की बात बता दी अले थोड़ा, हम दो भी ध्यान दे दो, वकिल साब तुम अपने काम से काम रखो ओके यहाँ टाइम बर बात करना ठीक नहीं है जो एक्जाम तुम लोग दे रहे हो यह केरला पुलिस में SI बनने के लिए पहले चरण का मॉब टेस्ट है अगले महिने होने वाले रिटर्ण टेस्ट में अगर तुम लोग पास हो गए तो फिर तुम्हें एक और टेस्ट देना पड़ेगा फिर उसके बाद एक और टेस्ट होगा रिटर्ण टेस्ट हो जाने के बाद इंटरव्यू, पुलिस वेरिपिकेशन और शारेदिक तोर पर फिट रहने के साथ-साथ तुम सब लोगों को पढ़ाई के मामले में भी नौलेज रखनी होगी तभी तुम लोग पुलिस डिपार्टमेंट के सम्मानित पोस्ट को प्राप्त कर सकते हो मेरी कुटी ए कुमार आखिर तुम्हारी परेशानी क्या है कुछ नहीं सु बहाना मत बनाओ बताओ तुम पुलिस डिपार्टमेंट क्यू जोईन करना चाहते है कोई सजा जहल ली ना पड़े इसलिए सर टाइम अप मैंने कहा ना टाइम अप टाइम की पंच्वल्टी और डिगिनिटी बहुत मैने रखती है पुलिस वालों के लिए उसके बाद तारक्की पाने के लिए बहुत सारी सुविधाएं मिलती है इस डिपार्टमेंट में जल से जल्द एसाई से सी आई बनने का प्रमोशन मिलेगा बाद में DSP, SP इस तरह उड़ते उड़ते आस्मान में उड़ोगे लेकिन ज्यादा था पुलिस टेशन में प्रॉपर फीमिल टाइलेट तक नहीं है सर तो तुम फेमिलिस्ट हो किया? ना सर, I'm a humanist मेरी कुट्टी के लिए तो पुरे शेहर में टाइलेट नहीं मिलेगा, सर You shut up मेरी कुट्टी, पहले पुलिस फोर्स में आओ, तभी कुछ कर पाओगे अगर हमें किसी कमी को मिटाना है, तो हमें उसके अंदर रह कर मिटाना होगा, सही काना मेरी कुट्टी, मुझे तुम पर बहुत भरोसा है, इस ब्रिलियंट मास्टर को निराश मत करना ओके, I'll try my best, सर थैंक यू ओ, अभी तक तुम लिखी रहो, दो मुझे हाँ, रडी मुझे चाहने और मुझे प्यार करने वालों का, मिशन FM वारता प्रभात में स्वागत है आज की मुख्य खबरों में कहिए फादर ने मुझे आने को कहा था वोईस टेस्ट के लिए फादर ने बुलाया था लगता है फादर बहुत जल्द FM स्टूडियो में ताला लगवाने वाले है ये बात फादर से कहने चाहिए मैं अंदर जा सकते है चाहिए एक युवक ने एक वूढ़े को धक्का देकर कुए में गिराया है जबकि ये घटना एक शौट फिल्म बनाने के लिए हुई जबकि इस खबर को लोग बाग जूटी खबर बता रहे है अब खबरों के विश्टेशन के लिए हम थोड़ी देर में आएंगे जिंगल के लाइन्स पड़ी की नहीं हाँ पड़ी फादर लेकिन पता नहीं उसके लिए मेरी वोईस मैच होगी या नहीं हर्मोन ट्रीटमेंट से शरीर में बदलावाते हैं तो शाद वोईस में भी आएगा हरी यही तो हमें चाहिए होता है मेरा मतलब पुरुष के गले से स्तिरी के शब्द मेरी लिए ओके परफेक्ट लिरिक्स बढ़िया है फादर तुम्हा मतलब मेरा म्यूजिक खराब रहता है क्या वो भी अच्छा रहता है लेकिन अस पर मेरी आवाज ठीक रहेगी वो हो जाएगा लेकिन जॉन मेरी वोइस को पसंद करेंगे इस जिंगल को तुमने गाया है ये बात अभी हमारे बीच में रहनी चाहिए उसकी चिंदा तुम मत करो मैं थोड़ा मसाला डाल दूंगा सब ठीक हो जाएगा वैसे मेरी कुट्टी तुम जब गाओगी ना तो दिल से गाना लेकर आओ उसके बाद तुम्हें जो करना है वो करो आपको चाहिए चाहिए ना चाहिए शांती से कोई काम करने ही नहीं देते हैं तुम ज़रा गाने की प्रेक्टेस करो हमें इस न्यूस बिलिटिन को बहुत ऊपर लेकि जाना है मेरी गुट्टे इतनी जल्दी क्यों आगे यलो जो जिंगल गाय था उसका पैसा अरे इसके का जरुवत थी नहीं फादर ने देने को कहा था तैंक यू जब लोग ये जिंगल सुनेंगे तो लोगों को मेरे काम का भी अंदजा हो जाएगा ना सब ठीक हो जाएगा अलविन एक दिन एसा आएगा जब पूरी दुनिया तुम्हारे म्यूजिक सुने जलो देखते हैं पूरी दुनिया सुने ना सुने फरक नी बड़ता लेकिन अपना स्टेट सुने यही काफी है वो दिन जरूर आएगा मेरी कुटि क्या चल रहा है यहां वैसे इन कपड़ों में काफी सुन्दर लगरी है ना वह यह सब काम यह नहीं करने दूंगा समझी ना यह पैसो कालें देन चल रहा है क्या है इसने एफें में गाना गाय था तो उसके पैसे ही से दिने आया था गाना? तो आप गाना कोड़ी है? गाना! अरे सुनाओना है गानाः बुझे जिनदगी उसकी है अब लोग नहीं स्क्राइज करके रहे एム। परे Scientists ऐसा मतलुजन की शेडिशी उसकी घीन हम लोग बिलकुल नहीं छोड़ेंगे यह हमारे हांथों से नहीं वो सकती है हम इसकी ऐसी कित ऐसी करके रहेंगे ठीके ट्राइ करके देख लो वो ना आग से पैदा हुई है इसलिए तुम्हारी छेड़ खानी से तो वो परिशान नहीं होगी यह चल यहांसे नहीं आए यह से अद अद इन आवारा कुत्तों को कोई काम दंदा नहीं है अद नहीं के हॉस्पिटल में अपना लिंग बदलवाकर अब आप एक लड़की के रूप में है बट अज गर्मेंट सजन इस तरह का सर्टिफेकट मैं दे पाऊंगा यह तो ऑपरेशन करने वाले डॉक्टर का काम है सर यह सर्टिफेकट है लेकिन आधार कार्ड और पासपोर्ट में जेंडर चेंज दिखाने तो इसके लिए एक गर्मेंट सर्जन के सर्टिफेकट की जरुवत पड़ती है इट इस टिकली लीगल सर लीगल है यह तो सिर्फ आप कह रहे हैं न सर मैं पीएसी टेस्ट के लिए प्रेपेरिंग कर रहे हूँ इसलिए मझे इसकी जरुवत है प्लीस हेल्प मी ट्रांसजेंडर के नाम पर मुझे सर्टिफेकट लेकर बाद में आप उसे मिस्यूज नहीं करेंगी और नहीं इसकी मदद से कोई गलत काम करेंगी इसकी कारंटी दे सकती है सर चैन्ने की कॉर्परेट कंपनी में जितना मैंने कमाया है उसकी तुलनामी ये कुछ भी नहीं है तो सर्टिफेकट से क्या फायदा लूँगी वैसे भी मुझे इसकी जरुवत नहीं है ये तो मैं जिन्दगी जीने के लिए कर रही हूँ सर ओके जो भी हो मैं डियम से कंसल्ट कर लेता हूँ आप यहाँ नेक्स्ट वीक आजाईए मोन नाच रहा था चलो लिखो मोर मेल था या फी मेल चुप एक मारूंगी खीच के सुन तेरा जिंगल धूम मचा रहा है रेडियू पर सुना मैंने कभी संगीतकार कभी पुलीस वाली और क्या क्या ऐसा ही रहा तो एक दिन बहुत आगे जाओगी ये भी एक दिन बहुत आगे निकल जागी किसी सब्जेक्ट में पास नहीं होगी उसकी फिर्क्रे दू मत कर वैसे भी पास करके क्या कर लेगी आप ऐसे क्यों बोल रही है माँ मैं बिल्कुल आपकी तरह ही काम करूँगी इस फोन के साथ क्या कर रही है मैंने कितनी बार का है मेरे फोन के साथ खेला मत कर मा मैंने आपका वाटसअप खोलके नहीं देखा है वाटसअप में ऐसा क्या सीक्रेट है और दू क्यों हस रही है देखो माँ आप मुझे बोलने पर मजबूर मत करो अच्छा बोल तो क्या कहना चाहती है मैं भी सुनू क्या बोलना चाहती है कितनी बार कहा है अपने पापा की तरह भी है मत क्या अखर समरसन नहीं तुझे मा का फोन है मैं भी आती हूँ ला मुझे थी आज सुझे मैं पढ़ाती हूँ वैसे मा स्रिलिंग और पूरूलिंग में क्या फर्क होता है हाँ बोलू मा आज क्या खास बात है बेटा तु कैसा है ठीक तो है ना मैं बिल्कुल ठीक हूँ मा आप मेरे टेंशन बिल्कुल मत लीजे बहुत दिनों बात तेरी आवाज सुने एक दिन आओ ना मिलने तुझे देखने का मन कर रहा है मैं तुझसे मिलना चाहती हूँ आती हूँ तु पिताजी से मिला था क्या क्यों उन्होंने कुछ कहा क्या हमारे बीच तेरे बारे में बात होती ही नहीं है बता ना तु उनसे मिला था क्या हम एनी का है मा वो पढ़ रही है उसका एक्जाम होने वाला है एक दिन में वा आती हूं मा वो जिस दिन खर्मीना हो उससी ना न रेडियो में फादर का प्रोग्राम आ रहा है फोन बंद करो और सुनने के लिए आ जाओ ठीक है अभी रखती हूँ फोन मल्टिप्लिकिशन है न हर किसी को टॉफ लगता है इसका एक इज़ी वे मैं सिखाते हूं धहन देना हो देखो यह है फर्स्ट डिजिट टागट ऑके वान इंटु थ्री केतना हुआ वगा वन इंटु थ्री थ्री वेरी गड़ तो इस थ्री को फर्स्ट डिजिट पर रखते आजकल न मुझे बहुत डर सताने लगा है कि कहीं मेरा म्यूजिक खतम ना हो जाए हर दिन गुड मॉनिंग और गुड इवनिंग कहते कि यहीं पर खतम ना हो जाओं अरे ऐसा नहीं सोचना चाहिए लाइफ में म्यूजिक का होने तो किस्मत की बात है अरे पॉजिटिव सोचना तो इसकी आदत में शुमार ही नहीं है यह अपने आपको येशुदास समझता है येशुदास नहीं, ए आर रह्मान ओहो, हाँ वैसे चहरा तो काफी मिलता जुलता है गाउवालों का ये कहना है कि मेरा चहरा आपके चहरे से मिलता जुता है मैं आपका बेटा हूँ या भाई हूँ, लोग ये सोचकर कनफ्यूज होते है इसलिए मैं थोड़ी दाड़ी भी रख लेता हूँ अरे इस तरह से मत बोलो, वरना गाउवाले मुझ पर ही शक करेंगे क्या तुमने ऐसी बाते पहले सुनी मैरी? मैं गाउवालों की बातों की परवा नहीं करते है फादा वेरी गुड, वो सब छोड़ो, वैसे हमारे बच्चों की पढ़ाई में पहले से इंप्रूमेंट है की नहीं? यहां के स्कूल टीचर्स के पास शिकायत के लवा और कुछ ही नहीं कमी हमारे बच्चों में नहीं है फादर, यहां के टीचर्स में है जिस सब्जेक्ट में बच्चे इंटरस्ट ले, उससे पहले टीचर्स को लेना चाहिए यह बात बिलकु सही कई, वैसे अभी तुम कहां जा रही हो, मुझे लाइबरेरी तक जाना है तो मेरे साथ चलो ना, मैं ड्रॉप कर देता हूँ कहां जा रहे हो, मैं फिल्म देख नहीं जा रहा हूँ कौनसी फिल्म देख नहीं इंग्लेश फिल्म, उस फिल्म का कोई नाम है कि नहीं नहीं बताऊंगा, जब देखो डिटेल में घुसते हैं अरे मेरी कुट्टी चलो, चलती हैं फादर, सुनो यह आजकल बहुत आगे बढ़ रहा है, जब इसकी बाइक पे बैठो ना तो थोड़ा संभल के रहना अंदर से मैं पलिस वाली हूँ आटो ट्यून लगा कर वोईस को थोड़ा चेंज कर सकते हैं ना, मतलब? मैंने जिंगल सुना ना, इसलिए पूछा, अरे नहीं नहीं, उससे कोई फरक नहीं पड़ता है, वैसे दवया कितने दिन लेनी होंगी, फीमेल की तरह तुमारी आवाज बनने के लिए, इसमें तो सालों लग जाएंगे ये वहला है सर, अच्छा ये, इंसरेंस का है, रुक रुक रुक, इधर साइट में लगाओ, गाड़ी के पेपर्स दिखाओ, अहां है ना सर, और आरसी बुक का है, चलो निकालो, अच्छा, ये देखियो, इससे जाकर सर को दिखाओ, लेकिन सर, जाओ जाओ ना, साब मेरे पास सिर्फ 500 रुपय है, और वो भी बच्ची की फीज के लिए है, अपनी गाड़ी भी सीज करवाना चाहते हो, प्लीज सर, अगर आप, सर, अगर आप, सर, अब जाओ, सर, सर, गाड़ी का नंबर प्लेट साही नहीं है, इसका कुछ भी साही नहीं है, ये लो पकड़ो, त मालना कटवाने का 500 फाइन, तुमारा नंबर प्लेट साही नहीं है, इसलिए सिदे सिदे पैसे बरो और निकलो, तुमारा घर का है, मैं मिशेन एफे में आरजी हूं सर, आरजी एलविन हेंडरी, तो तुम हो एलविन, फिर तो हजार रुपे निकलो, गाउवालों के साथ जो दोखादड़ी कर रहो, उसका जुर्माना है, सर, सच में मेरे पास उतने पैसे नहीं है, मैंने प्रीस्ट बनने की पढ़ाई की है, पढ़ाई करते-करते मेरा मन म्यूजिक में लगया, तो मैंने पढ़ाई रोग दी, चर्च के बगल में मुझे म्यूजिक का काम विला वो मैंने किया, लेकिन सैलरी बहुत ही कम थी, सर, आप से जूट बोलके क्या फायदा, सर, मैंने तुम्हारी लाइफ हिस्ट्री पूछी है, सर, मैं बस अपने प्रॉब्लम्स बता रहा हूँ, और कुछ नहीं, मैं इतनी दूर काम करने हैं और तुम्हारी प्रॉब्लम सु देने पड़ेगे, पैसे दो उदर, हजार नहीं है, तो पासो ही दे दो, सर, मुझे पेट्रोल के लिए कुछ पैसे चाहिए, पका जूट बोल रहा है, सर, इसमें जरूर है, सर, वो तु रुमाल है, बोला थाना, सर, लीज क्या करे हो, सर, आइसे चुपागर कहा रखे हो, पुलिस स्टेशन जाओगे, तो डबल भरना पड़ेगा, समझ गया, तुम वीडियो बना रही हो, हाँ, चलो इधर आओ, मेरी बास सुना ही नहीं दे रही है, क्या, इधर आओ, अरे चल्दी आओ, ये तो वो है न, मस्त लग रही है, स्पॉंज लगा रहा है, आज कल ऐसे लोगों की तादाद बहुत बढ़ गई है, रात होते ही धंदा शुरू, ये तो दिन में ही कर रहे है, ये लेकर जा रहा है, इसको, सर, ये मेरी दीदी जैसी है, दीदी है, और वो भी ये, इसके साथ चलने में तुझे शर्म नहीं आती है, क्या, पहले तो बहुत शर्म आ अब तक किसे समझा लिया है, मुझे नहीं लगता ये सच बोल रहा है, सर, हमने कोई गलत काम नहीं किया है, और हमारा नंबर प्लेट फार्मेट वालिड है, ये किस ने कह दिया, मैंने, सर, ये नियम कानून आप कहां से सिख रहा है, उपर से, आपकी जीब की नंबर प्ले फेस्बुक में डालने वाली हो, तो फिर किस लिए है, गलती को दिखाने और सुधारने के लिए, तो तू हमें सुधारने वाली है, हमें सुधार जाना चाहिए ना, आपका, हाँ, सही का, आपने, दोनों को उठा कर जीब में डालो, ये हमें कानून का पार्ट पढ़ाएं और फिर हम इने सिखाएंगे कानून, है चलो, चलो बड़ा, अइसे तो दे दिये ना, सर, मैं फादर को फोन कर लो, तेरा फादर यहां कर क्या करेगा, फोन इदर टेवल पर रख, चलो रखो, अब सुनो अपने ओफेंस, डिसोबीडियोंस अफ और रिफ्यूसल और रिफ इन उनसेफ कंडिशन, वाइलेटिंग दे स्टैंडर्स अफ रोड सेफटी, फाइन हजार रुपया, लेकिन सर, उसके बाद, 83, 84, 89, 177, सारे सिक्षन, साड़े आठ हजार रुपया, लाकर भर और गाड़ी लेकर जाओ, सौरी सर, सौरी, सौरी, इसे कहते हैं कानून, समझ कर रही हैं, सर, एसाई, पुलिस, सुना तुमने, अब हमारे डिपार्टमेंट का क्या होगा, सर, तुम्हारे जैसे चीज़ को पुलिस फोर्स में नहीं लिया जाता, आजकल जैसा टॉर्चर हम पुलिस वालों से सह रहे हैं, इसका कारण बता है, आप जैसे लोग, जब इ जैसे कोई आएगी तो यह सब नहीं होगा, I want to set an example, sir, तुम्हारा एक वीडियो मेरे पास आया है, क्यों करते हो इस तरह का काम तुम, तुम्हारे खिलाब कंप्लेन आई है, क्या कंप्लेन है, कोई गाओ का आदमी वीडियो रिकॉर्डिंग करके, कंट्रोल रूम के वाट नहीं, नहीं, सर, मैंने पी नहीं थी, सर, तुम्हारे खिलाब बहुत सारे कंप्लेन्स आ चुके है, सस्पेंसन लो और कानी खतम करो, जिसने कंप्लेन किया, उसके नंबर तुम्हे भेजा है, उससे बात करो, उसके पैर पकड़ कर उससे माफी मांगो, और केस से पीजा च क्या हुआ, सर, कुछ भी नहीं, बैठो तुम लोग, ने, ठीक है, सर, तुम बैठो, इस बार तो तुम लोग जाओ, पाइन नहीं भरना है, पर ऐसा दुबारा मत करना, सुन लिया, ना, डिलेट के बाद भी रिकवर हो सकता है, क्लाउड बैकप वाला फोन ही है, अभी तक मैंने पब्लिक प्लैटफॉर्म पर अप्लोड नहीं किया है, पर यह मैं समझना कि आपके डर से नहीं किया है, अगर अप्लोड कर दिया तो, पूरी जनता के सामने हमारा इंटीर डिपा अगरती का अशास हो गया, यह मेरे लिए काफी है, एनिवे, थैंक यू सो मज़ सर, नाइस मिंटिंग यू, थैंक यू, चलो, सर, मेरा भी तो आपके पास है, मेरा फोन, थैंक यू सर, ओफॉ लेकिन मेरी कुट्टी तुम्हारे एप्लिकेशन को, पी एसे में क्यू रिजेक्ट किया गया, मेरी समझ में यह बात नहीं आ रही है, कहीं एप्लिकेशन डिटेल्स मिसमैस तो नहीं हो गया है, पी एसे हैड़ आफिस पे में आज सुबह फोन किया था, वो कह रहे थे उनक को भी कुछ नहीं मालू, सोच रही है, खुच जाकर उनसे मिलो, ऐसे मिलने से कोई फायदा नहीं होगा मेरी कुट्टी, पहले भी इस तरह के कई केस हो चुके है, आजकल सारी प्रक्रिया कंप्यूटराइज हो गई है न, शायद पी एसी ओफिस से एप्लिकेशन गलती से फिर भी मेरी कुट्टी तुम्हें कोट में जाकर क्लियरेंस लेना ही पड़ेगा, इसमें तो बहुत टाइम लग जाएगा न, हाँ, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि पी एसी ओफिस जाकर अपना समय बरबाद मत करो, तुरंत एक वकील को पकड़ना ही सही होगा, वैसे वी रि जेंडर एक एसाई बनने वाली है, मुश्किल तो होगी, वैसे इस ओफिशियल रिकॉर्ड में जैसे की पासपोर्ट, पैन कार्ड, आधार कार्ड, इन सब में मेरी कुट्टी का नाम मातु कुट्टी है, लेकिन पीएसी अप्लिकेशन में तुम फीमेल हो, पीएसी इस जा आमले को लेकर एप्लिकेशन रिजेक्ट हो जाती है, तो कोट में जाने से हम केस जीच जाएंगे, लेकिन यहां ऐसा नहीं है, अभी तक फॉर्मल्टी पूरी नहीं हुई है, वैसे गैजिट का नोटिफिकेशन जल्दी मिलने का कोई रास्ता है, पता है न, कंसेंट ओफि कितने सॉफ्ट हांथ है कैसे वकीलो यार, ब्यूठी देखी, पिंखल गय? ब्यूठी का सवाल नहीं है, चुम्भी के आकर्शन, चपके खड़ोने का मन करता है यही तो उसकी सबसे बड़ी खासियत है वैसे जितनी खासियत देख ली उतनी काफी है यह तुम बोल रहा है ठीक है तो चलो, स्टूडियो में चलते हैं कारेकरम सुन करते हैं तुम दोनों क्लास्मेट हो क्या? हाँ माडम, हम लोग सेकेंड तक साथ में पड़े हैं इसकी बच्पन से ही खौईश थी कि यह पुलिस डिपार्टमेंट में जॉइन करें अगर ये साल निकल गया तो महनत बेकार हो जाएगी आप करती क्या है? मैं एक चोटी सी इवेंट मैनेजमेंट कमपनी चिलाती हूँ, माडम अप्लिकेशन दियोए ज्यादा समय नहीं हुआ है मिनिमम् थ्री मंट्स यही टाइम पीरियर है गजट में नोटिफिकेशन आना ये सब डियो आफिस के ऊपर है अगर उसमें किसी तरह का कन्फिशन हुआ तो थोड़ा लेट भी होता है माडम, अगर ये गजट नोटिफिकेशन अभी नहीं मिला और बात में मिला तो मुझे कोई फायदा नहीं होगा अगर मुझे डराने और धंकाने का तुम्हारा इरादा है माडम, मैं भी आपकी तरह एक आउरत हूँ बस मैं बच्चे नहीं पैदा कर सकती यही डिफरेंस से मुझ में और आप में ओ, तो ये बात छोड़कर बागी सब में तुम परफिक्ट हो माडम, माडम, प्लीज, इसकी तकलीफ समझे कैसी तकलीफ, मैं एक पुरुष नहीं हूँ, इस बात से फ्रस्टेटर्ड हूँ मैं और इनको देखो क्योंकि आप औरत की आमियत को नहीं चानती है माडम, सॉरी, मेरी, रुको, मेरी मेरी, तुम ज़रा रुको, मेरी हमें ज़रूरत है, इस वक्त शांती से काम लेना होगा तुम्हें चलो, एक बार मिलकर उन्हें रिक्वेस्ट करते हैं अब रिक्वेस्ट से कोई फायदा नहीं, वो नहीं देने वाली उसका एक्टिटूट देखा, वो मिले न मिले आधार कार्ड अपडेट होने में एक मेना लगेगा न, और तब तक तो सेलेक्शन की डेट निकल जाएगी, तुम टेंशन मत लो, हम कुछ सोच लेंगे, हाँ हम सोचेंगे, बस यही काम करेंगे हम, मेरे सपने तो सेलेक्टि में मिल गए, ऐसा कुछ नहीं है, यह पक्ड़ो जरा मैं वाश्रूम होकर आती हूँ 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 हुँ हूँ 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 झाल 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 पता है फिल्म डारेक्टर बनने के लिए मैंने पूरे फिल्म इंस्टिटूट जाके पढ़ाई की थी लेकिन मैं क्या बन गया जो हम चाहते अगर वो आसानी से मिल जाएगा तो लाइफ में थ्रिल कहा रहेगी दुख के खिलाफ जंग लड़ना ही इस्पिरिट होता है मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा सपना क्या था फादर पता है यही कि मेरे माबाप एक दिन मुझ पर फक्र महसूस करे पलिस यूनिफार्म पहन कर जब उनके सामने जाओंगी तो उनको मुझ पर गर्व होगा लेकिन अब यह नहीं होगा तो क्या तुम्हारे अंदर दूसरा काम करने की काबिलत बिलकुल भी नहीं है हम जैसे लोगों को यह यूनिफार्म ही रिस्पेक्ट दिला सकती है और कोई नहीं दिलवा सकता हूँ उसके लिए अब हमें क्या करना होगा मैरी कुट्टी हम कुछ नहीं कर सकते हैं आगे क्या करना यहीं पूछने के लिए इस चौकट पर आई हो भगवान ने भी कुछ सोचा होगा है ना पादर आजकल आप जिम नहीं जा रहे हैं क्या अगर तुम्हें तकलिफ है तो फिर से जाना शुरू कर दू बोलो अच्छा इस गाओं के लोग दूसरों की फिक्र बहुत करते हैं अरे फादर आईए मैरी कहा है टेरिस पर है कल रात से वहीं पड़ी हुई है अरे बाहर तो इतनी ठंड है देखो कहीं वो बीमार ना पड़ जाए उस पर ध्यान देना जरूरी है मेरी बात कहा मानती है वो वो ऐसा क्यों कर रही है बैरी कुट्टी चलो हम लोग थोड़ा बाहर टेहल कर आते हैं आज नहीं फादर आज मैं बहुत थकी हुई हूँ सब ठीक हो चाहेगा मन से ही शरीर प्रभावित हो जाता ही अजीब बात है ना फादर बहुत स्ट्रेंज है ना तुम कहीं फिर से चेन नहीं जाने की तो नहीं सोच रही हो इस तरह हार कर भागने से क्या फाइदा डटे रहना यही एक रास्ता है अगर मनजिल हासिल करनी है तो इस तरह खड़े नहीं रहना है उठकर आगे चलो कदम आगे बढ़ने चाहिए चलो आओ मेरे साँ चलो मैं एक नया प्रोग्राम शुरू करने की सोच रहा हूँ तो उस मामले में बात करने के लिए यहां आया हूँ अस मैं मुझे क्या करना होगा देखो इस इलाके में सिर्फ एक ही एफम है और वो एफम सिर्फ और सिर्फ हमारा है वैसे भी आजकल हमारे लिस्नर्स काफी बढ़ गए हैं इस बारे में मैंने तुम एक बार बताया भी था न हैपिनस आवर जिन्दगी में सवाल जवाब समस्या सुख दुख इन सब को शेर करने का प्रोग्रेम बहुत अच्छा कॉंसेप्ट है फादर तो क्या तुम इस शो को होस्ट करोगे मैरी दूसरों को समझने के लिए जो नरम दिल चाहिए वो है तुमारे पास लेकिन फिलहाल तुम ये प्रोग्राम कर रही हो ये बात किसी को पता नहीं चलनी चाहिए कोई प्रोग्लम होगी ही नहीं कल पूरी रात आपने मेरे लिए उस प्रोग्राम के बारे में सोचा था हाँ बिलकुल जहां अंत होता है वहीं से एक नई शुरुआत भी होती है इसी को जिन्दगी कहते है पहले तुम्हारी आवाज को यहां के गाउवालों को पसंद करने दो तुमने जो जिंगल गाई वो क्लिक हुई ना तो ये भी क्लिक होगा लेकिन तुम्हें अपना नाम बदलना पढ़ेगा और वो भी मैंने सोच लिया है आर जे एंजल तुम्हारे पहले जन्म में मा तु कुट्टी नाम करन भी मैंने ही किया था ना दूसरे जन्म का मेरी कुट्टी भी मैंने ही रखा अब ये है तुम्हारा तीसरा जन्म ओहो इस तरह के डिसीशन आप खुद मत लीजे फादा मैं कोशिश करूंगी पता नहीं हो पाएगा या नहीं मुझे पूरा यकीन है हम कामियाब होंगे लट्सी गुद मॉनिंग मैं हो आर जे एंजल हैपिनेस आर्स के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है ओके क्या गुड स्टार्ट मेरी कुटी मैं कॉल करनेट कर रहा हूँ ओके हलो इंगलिस ना आना कोई गुना है क्या आपका नाम क्या है मेरा नाम पता चलेगा तो क्या आप मुझसे बात करोगी लगता आप गोस्सेम है खेर अपनी परिशानी बताइए मुझे इंगलिस नहीं आती इसलिए लवर छोड़ कर चली गई मैं उसे मा डालूँगा या ये सिर से चेहरा जला दूँगा आप ये दोनों काम मत कीजे आप उससे प्यार करते हैं आपके आवासे पता चल रहा है आपको इंगलिस नहीं आती इस वज़े से जो लड़की आपको छोड़ कर गई वो एक पागल लड़की है वज़े भाशा नहीं होनी चाहिए भावनाएं होनी चाहिए एक दूसरे की भावनाओं को कम्मिनकेट करने का सिर्फ जरिया है भाशा मैं उसको भुला नहीं पा रहा हूँ मत भूलो उसकी आदों को लेकर कहीं बैठ जाओ लेकिन कभी भी जिन्दगी के साथ खिलवार नहीं करना चाहिए वैसे भी उस लड़की के लावा कोई और भी मकसद होगा ना आपकी जिन्दगी में और क्या मकसद है होगा, वो सोच कर मुझे फिर से कॉल करो कापी हद तक मेरे दिल का बोज हलका हो गया क्योंकि मैंने आप सिब बातें की शाहद ऐसा ही है अके एनिवे यू टेक केर, बाई बहुत ही बढ़िया मैं इससे भी बढ़िया कर सकता हूं यहां नहीं, तुम किसी बस टेंड पर जाके करने यह सब मेरी, दूसरा कॉल करनेट कर रहा हूं हलो मेरी एक परिशानी है, इससे लिए फोन किया ननी परी, तुम्हें क्या परिशानी है यहां जो और्फनेज है, यहां बर्दी सेलिबरेशन है मेरे क्लासमेट का इसमें परिशानी क्या है, यह तो खुशी की बात है कल यहां सारे पेरेंस काड़ी में आने वाले हैं और हमें थोड़ी दिर आइपैड में खेलने भी देंगे और खाना भी देंगे तो इसमें परिशानी कहा है? जब वो वापस जाते हैं तो लगता है मेरे पास कुछ नहीं है मैं रात बर ये सोच कर रोती हूँ कभी-कभी मुझे बहुत गुजसा भी आजाता है मुझे लगता है कि मेरा कोई नहीं है ऐसा नहीं सोचते बिटा मैं समझ पा रही हूँ जैसे सब के पेरेंस होते हैं वैसे तुमारे साथ इश्वर है दिल लगा कर पढ़ा है लिखाई करो और एक बहतर इंसान बनो इससे ज़ादा जंदिगी की सार्थकता और कुछ नहीं हो सकती हेलो ब्रिलियंट मास्टर के 70% स्टुडेंट्स SI सेलेक्शन के रिटर्न टेस्ट में पास हो चुके हैं अगले सब्ता बैस शुरू होगा जो एंजल न कहा वो सच है सुनो एक काम करो तुम लोग वहाँ बिर्यानी भेज़ दो हम लोग साथ में जाएंगे तो उसे और तकलीफ होगी थैंक यू सो मच हलो गिद मारिंग आर जे एंजल हो ना हाँ जे हाँ मेरा नाम फिलिप है मैं यहाँ माली का काम करता हूँ वैसे बेटी तुम्हारा यह जो प्रोग्राम है न उसे सुनकर दिल को बहुत सुकून मिलता है मैं प्रोग्राम का इंतजार करता हूँ तुम यह प्रोग्राम बहुत अच्छा करती हो अब हलो मुझे बहुत पसंद है थैंक यू अगर किसी अच्छी कंपनी से ओफर आया तभी जोईन करूंगी नहीं तो पढ़ाई करूंगी मेरा यही प्लान है यह प्लान नहीं है और चुट्टी लेकर प्राइविट सेक्टर में काम करना वो मैं कर नहीं सकता यही प्राब्लम है हाँ मैं चुट्टियां कहीं घूमनी के लिए जरू ले सकता हूँ कम से कम थोड़ा मूड तो चेंज हो जाएगा मैसे तुम क्या सोचती हो जैसा तुम बोलोगी वैसा ही होगा देमाग पे स्ट्रेस मत दो तुम तुम्हारे पास टाइम है सोच के बताना तुम ठीक है एक मिनट में आभी याई इतनी जल्दी बाते हो गए माँ अपने उसे घर पे बुलाया क्या यह वो घर के अंदर नहीं आना चाहिए समझ गई ना जब मैं साओधी में था तो फिलिप के कहने पर मैंने उस घर को खरिद लिया था आपको रिटायर हुए कितने साल हो गए पिछले साल बाहर कोई आया है मैं आभी आती हूँ यह कौन है मुझे नहीं पता है कौन है यह टीचर यह मां का पुराना स्टुडेंट है यह मेरी टीचर है मैं यह से गुज़र रही थी तो सोचा मिल लूँ बहुत दिन हो गते मिले ऐसे लग रहा मैं गलत वक्त पर आ गई हूँ यहां कोई शुबकार ही हो रहा था लगता है ठीक है मैं चलती हूँ आइम सो सॉरी बेटा कम से कम एक मेसेज तो कर देता ना महा आपका बद्धे था तो सर्प्राइज देने के लिए आ गई थी लेकिन उल्टा सर्प्राइज हो गया यह साड़ी है कि वैसे एनी के अब शादी किम रहो गई है एक चाही तो पीखर जाना बेटा नहीं मम्मी अभी नहीं पापा और एनी ने जुका उसका दुख नहीं है मुझे कभी ने कभी उनकी उनकी सहमेति से इस घर में कदम रखोंगी अभी चलती हो माम चलते हो मुझे अलफा चिकन खा रहा है मुझे अलफा चिकन खा रहा है मुझे यह नहीं खाना आखर इस तरह से क्यों रो रही हो तनू ऐसे रोती रहोगी तो बीमार पड़ जाओगी अब रोना बंद करो यह लो ममी का कॉले बात करो हलो मुझे ममी से कोई बात नहीं करनी मुझे अलफा चिकन खाना है यह बेवजे की जित करो रहे हैं मैं क्या करो अरे वो जो भी मांग रही है उसे खरीद कर दे दो ना तानू घर आओंगी तो मारोंगी हां देखो मा ने भी बोल दिया चल चलते हैं चल चप एक खीच कर दूंगी अरे दुखान कौं कैसे पहचानेंगे एक्स्कूज मी हाफ अलफा चिकन हाँ टाइम लगेगा दस मिट लगेगा दो मिनिट वेट किया होता तो दोसा खा लेती नहीं मुझे यह खाना है मुझे आइसक्रिम भी चाहिए चटोरी हो गई तु देख वहां कड़ी है आइसक्रिम चाहिए आइसक्रिम नहीं खाते अगर हम इसे छोड़ देंगे तो आगे मुश्किल हो जाएगी इस गाव में मर्द भी रहते हैं उसे एसास होना चाहिए चला जा तुमारे लिए आइसक्रिम मैं खुद बना देंगों ठीक है देखना कितना गुश्सा कर रही है अरे बच्ची के लिए चिकन तो खरितती जाओ इसकी माँ बाहर काम करती है और तू इस बच्ची के साथ दंदा करती है ए रुक तुम मर्द या और आउरत ये जानने के बाद ही तुझे जाने देंगे चल चल कपने उतार आणी को चोड़ दो आणी को चोड़ दो आणी को चेलो, चालो, चोलो.. जोड़ी ! चोलो.. चोड़ दाए नहीं.. चालो.. तद मेरी बेट को छोड़.. जाओ.. मेरी बेटी को छोड़ी.. तद दिखा दिखा.. अटि.. अरे पुरे गाहएंवालों को तेखने दे न.. कि देखने थे चीज औरिजनल है कि नगली है यह विडियो के बना रहा है चल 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 बुलिस आ गई है अभी गल्सी से विधर मत आना समझे क्या हुआ अरे अच्छे से पोस्ट जे ना क्या हुआ रहा है यहां बड़ी आई अउरत बनने तो की करती है रास्ता दो रास हम लोग वहां दो पैक ले रहे थे सर तो यह आके बोली अगर चिकन दिला दो तो मैं चलने को तयार हूँ सिद्धे अश्मान से टपकी हों क्या है लब अच्छी कोई दर ऐसा मत कीजिस सर तुम वही रहो तुम्हारा माबाप कौन है उन्हें फोन करके बताऊंगा मैरे कोई नहीं सर तुम सीधे आस्मान से टपकी हो क्या सर वह गल्फ में रहता था न फिलिफ उसी का लड़का है ठीक है तो फिर फिलिफ का नंबर पता करो फोन करके उसे यहां बलाओ उससे बात करता हूँ वाट फॉर यहां नथिक टू विद इस वो सब तुम मुझे देखने दो समझ गई अरे तनू मा आगे एसे अजीब लोगों के साथ अपनी बच्ची को बाहर क्यों भेशती हो वैसे बात क्या है सो तुम्हारी बच्ची को अभी यह इनके साथ भेजने वाली थी गलक्त काम के लिए तुम लोग कंप्लेन लिखा कर यहां से जाओ मैं बाद में बलाता हूँ अब जाओ साथ यह ऐसा काम नहीं कर सकती मुझे यकीन है तुम्हें यकीन है अपने पती का नंबर दो मुझे नंबर दो मुझे सर मत कीजिए सर नंबर बताओ 9847163734 क्या नाम है तुमारे पती का मधू मिस्टर मधू पुलिस टेशन से कुंजी पारन बात कर रहा हूँ तुमारे बच्ची और बीवी यहां भी पुलिस टेशन में किसी मामले में हैं बड़ी समस्या हो सकती है तुम चेन नहीं हो हाँ यही है बात करो हालो बच्ची को अकेला छोड़ कर नहीं जाना था पोला था ना मैंने मधू चब में यहां यहां तो मैरी उसके साथ थी यह क्या बात हुए मैंने कितनी मार समझाए कि ऐसे लोगों को अपने साथ मत रखो समझाता हूं समझती नहीं नोंसेंस मेरी बातों के तो को इज़त अपनी मनमानी बंद करो यह सिर्फ मिसंडिस्टांडिंग है मधू प्लीज कोई मिसंडिस्टांडिंग नहीं है अभी के बच्ची को लेकर घर जाओ आफ नतिंग मोर तुसे मधू तुम घर जाकर मुझे फोन करो मैं तब भी बात करूँगा अब मा बेटी वही करो जैसा डैडी ने कहा है अब इस मामले में करना क्या है हम सोचते हैं और अपने बच्चे को ज़रा ठीक से पालो कोई उच नीच हो गई तो फिर क्या होगा समझ में है चलो जाओ क्या हुआ नहीं जाओगी कहानी बदलना चाहती हो क्या जाओ मामला तो बिल्कुल बिगड़ गया है इसी पुलिस टेशन में ऐसा ही बन कर आने की बात कर रही थी है पर यहां किस्मत में कुछ और लिखा है सर इसके फादर फिल्प को फोन कर दिया वह आ नहीं वाले है आने दो इसे इस हाल में लॉक अप में रख सकते हैं क्या सर इसलिम बलाव चड़ी में बहुत सारी प्लास्टिक भर कर रखी होगी कहीं इसने आत्मत्य कर ली तो हम मुसीबत में पढ़ जाएंगे सर वैसे क्या अपताय नहीं कर पा रहे हैं कि मर्द की नजर से देखो या औरत की मूँ बंकर क्या समस्ती अपने आपको हम तुस्से प्यार से पूछ रहे हैं और तू आखे दिखा रही है आखे तो मर्द दिखाते हैं चड़ी में अंदर डाल दो इसे यह तो बेसिक युमन राइट्स पॉलिशन है ओ तो आप हमें जानकारी दे रहे हैं पर रिकॉर्ड के नुसार मर्दों को चड़ी में अंदर कर सकते हैं तुम और तो इसका कोई प्रमान है तुमारे पास नहीं है इसे चड़ी में खड़ा करो हम चलो उतारो प्रमान उतार कपड़े अंदर क्या-क्या छुपा के रखी हम भी तु देखे जरा जरा तुम जाकर इसकी मदद करो हम चुएंगे तो इशू बन जाएगा प्लीज आँ अधाटाओ प्लीज वहान आँ अधाटाओ सुनाई नहीं देरा जब वो PSC एप्लिकेशन रिजेक्ट हुआ था तब ये मामला खतम हो गया था अब क्या लड़की को कोट बेच के फसना चाहते हो क्या पीडोफिलिया, इम्मोरल ट्रैफिक इसमें कोई नहीं टीकेगा अगर तुमने अपना बदला लेने के लिए केस किया है तो याद रखना उसने केस किया तो फसोगे उपर से मीडिया का प्रेशर इसलिए केस रजिश्टर मत करो सर पुराना बदला लेने की बात बहर आएगी तो नाम तो बदनाम होगा एक ट्रांसजेंडर ने पुलिस में भरती होने के लिए अप्लिकेशन देया ये दुनिया को पता चला तो डिपार्टमेंट बदनाम होगा वैसे मैंने एक रिकॉर्ड तैयार करके रखा है आपके कहने पर ही मैंने ऐसा किया था सर अब आप ऐसा बोलेंगे तो कैसे चलेगा सर हाँ सर चीक है मैं सुबह बात करता हूँ ओके सर आईए सर यहीं है फिलिप कौन सा फिलिप जाएए सर वो आपने बुलाया था न हाँ फिलिप सर उसके पिता जी धर्ती का बोज बढ़ाने के लिए ऐसो को पैदा करके तुम आराम से सो रहे हो है ना बैठ जाओ तो तुम ही उसके बाप हो ना नहीं क्या बोल रहे हो सर वो मैं पहली बार पुलिस टेशन में आया हो ना तो तो पुलिस वाले से डर रहे हो जी सर धर्ना चाहिए पर ये डर तुम्हारी अउलाद में नहीं है एक मासुम बच्ची के साथ रात में धंदा करने निकल गई मैंने कोई केस दर्ज नहीं किया लेकर जाओ नहीं सर मेरा उसके साथ कोई रिष्टा नहीं जनम देने वाला बाप ऐसा कह रहा है ओई सुन लिया क्यों ऐसा करती है तू हां जनम देते से मार देना चाहिए था धर्ती का बोज है ये साथ मुझे उस वक्त बहुत गर्व महसूस हुआ था जब तुम बेटे के रूप में पैदा हुए थे लेकिन अब बहुत हो गया मेरी कुट्टी कोई भी बाप तुझ जैसे को अपना बेटा कहलाना पसंद नहीं करेगा शर्मा दी है मुझे बंद करो ये सब और जाकर कहीं डूब मरो अच्छी सोच और अच्छी शुरुवात चलिए आज का दिन ऐसे ही स्टार्ट हो इस शो की होस्टिंग आरजे एंजल की जखा हैपिनेस हावर शो में करने जा रहा हूँ आप लोगों की खुशी दुख सुख आशा निराशा इसी पर हम चर्चा करेंगे तो मैं हूँ आपका आरजे एलविन हेंडरी आपको बस कॉल करना है 0486 222 9659 पर मैं कल ही उसके घर गया था और आज सुबह ये ख़बर मिल गई रिपबलिक न्यूसंस का चार्ज लगाया है सिर्फ वो भी आप के कहने पर इसके अलाव और चार्ज भी क्या लगा सकते हैं इसके अधिकार में सिर्फ इतना है कि वो इमोरल ट्रेफिक का केस लगा सकता है वो भी पक्के सबूत होने पर क्या फादर आप भी यहां पर बेकार लोगों को ले आते हैं यह जो फॉर्म है उस पर फादर का साइन है इसके आधार पर मैं उसको जमानत दे रहा हूँ अभी तो जाओ जरूरत पढ़ी तो बुलाओंगा कुण जी पाल जी आप कभी चर्च नहीं जाते क्या क्या कह रहे हैं उपर वाले का ध्यान करके ही काम करता हूँ नारायन सर का कन्फेशन पार्ट सुनता हूँ ना तो दिल को चैन मिलता है अपने पाप का कन्फेशन करने से तुम जो पाप करें वो कमनी होने वाले इसके साथ जो पाप किया है कन्फेशन तो करना पड़ेगा ठीक है कर लूँगा चलते हैं क्या हुआ तुम मुझे घुर क्यो रही है आखे नीची कर चलो आजा इसका बैग देखा तुने मस्ता है ना कल द्यान नहीं दिया था प्लीज मच्चा मेरी अंटी अगर महनी गई ना तो फिर तुम्हारी मम्मी तुम्हारी देखबाल करना कब सिखेगी आशाभण पास में तो है जब मन करे आजाना तुम इससे साथ लेकर आना ठीक है आई यू शो अभी इस तरह जाने की जरूरत है क्या चलो यू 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 आजा मेरे पीएसे टेस्ट को लेकर पॉलिस टेशन के अंदर जरूर कुछ गड़बड़ी हुई है उन दोनों की बातचीश से मुझे पता चला वकिल मुझे वेरिफाई करके बताएगा अगर इस तरह का कुछ हुआ तो बदले में हम लोग क्या कर सकते हैं मेरी लाइफ में अगर इतनी बड़ी अपॉर्चुनेटी मिली है तो इतना जिलने के बाद भी तुम नहीं समझी इस सबसे मुश्किलें बढ़ जाएंगी जो भी हो लेकिन कुछ दिन तुम दोनों वदों के पास जाकर रहा हो मैं नहीं चाहती कि मेरे बज़े से कोई प्रॉब्लम हो प्लीज वो सब मैं देख लूँगी तुम बस अपना खियाल रखने जस्ट सेकिड हाइल बस बहाने कर लें हूँ कोई बात नहीं मैं भी आती हूँ कि मसरा पकड़ना इसे क्या बात है कि देखाओ इसमें कोई अच्छी खबार है कि अब हो फेको इसे आज कल के इन रिपोर्टर्स को बिल्कुल भी कॉमन सेंस नहीं है कि इसे मेरे पास रहने दो मेरे लिए इंस्पिरेशन है चलते हूँ आपसे कितनी बार का है ऐसे बैटके मत रोय करो मा और और इस अथ बार को फेको इधर और आगे से अब इस घर में उसकी कोई चर्चा नहीं होगी अपने देखा ना पापा उसकी वज़े से इस घर में परिशानी होती है आपने बेटे क्लिए कितनी मन्नते मांगी थी ना अब देखिए वही बेटा क्या कर रहा है आप छिपकर अपने बेटे से मिलती मुझे पता है अब अगर ऐसा हुआ ना तो मैं घर चोड़के चली जाओंगी सुन लियन आप दोनों ने नाइस एक्सलेंट हम हर वीकेंड में एक ऐसा सेशन करेंगे ठीकर अब तुम जा अब नेक्स्ट कौन है मैं मैं अच्छा तुम हां एक मिल बिटा हां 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 बताइए खबर बिल्कुल पकी है वहां लोकल पॉलिस्टेशन में मैरी कुट्टी के पीसी अप्लिकेशन के खिलाफ रिपोर्ट गई है कैसे रिपोर्ट है वो बस कुछ नहीं तुमारे बारे में भला बुरा लिखकर को भेंच मेरे खैल से पीसिए अप्लिकेशन होने का में रिज़न यहीं हो सकता है मैने रिपोर्ट की कपी के लिए मैसेज भीजा है वाकिल अगर उस रिपोट को लेकर हम कौट में जाना तो कोई फायदा होगा पॉलिक सपोर्ट थोड़ा सा मिल जाएगा बस उसके अलाव मेरी कुट्टी मैं तो तुम्हारे लिए कहीं भी आ सकता हूँ, वैसे बात किया है। कुछ नहीं, कल बात करती हूँ। कुछ-कुछ होता है। Good morning. एक चोटे से ब्रिक के बाद फिर से हम लौटते हैं happiness hour में. मैं हूँ आपकी R.G. Angel. आज का विशय बहुत ही delicate है, exclusively आपसे discuss करना है। मेरी कुट्टी के साथ पुलीस ने, समाज ने जो किया, वो नियाय है या फिर अन्याय? एक इंसान को अपने सेक्स के नुसार जीने का अधिकार नहीं है क्या? यह तो अन्याय है, इसे रोकना ही पड़ेगा। मेरी कुट्टी जैसे इंसान के साथ पुलीस ने जो किया, उसका विरोध करना ही सही रहेगा। हम सब को मिलके कोई decision लेना चाहिए, ना तो मेरी कुट्टी ने सही किया और ना ही यहां की पुलीस ने। मेरी कुट्टी को चर्ज से बाहर निकालना है। पैसे आप उसकी तरफदारी क्यों कर रहे हो। कहीं ऐसा तो नहीं कि आप ही मेरी कुट्टी हो। कल जो घटना होई थी उसमें मेरी कुट्टी का कोई दोश नहीं है। इंसानियत के लिए चंता को आगे आना चाहिए, उसका साथ देना चाहिए। उसे गाउं से निकाल देना चाहिए मेरी कुटे ने जान बूच कर पुलिस को बदनाम करने के लिए ये सब किया है I think मेरी कुटे is wrong exam Thank you लेकिन जिसे बदलना है वो कोई नजरिया है या कोई व्यक्ति है ये जान आज का मकसद था यहां कॉल करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया Thank you Good day अनिशा फ्राइडे को त्रेविंद्रम जाना है ये बेटी गरे थी कि उसके स्कूल का एन्यूवल फ्रंक्शन अटेंड करो ओके सब्सक्राइब आज कोई इंपोर्टेंट मीटिंग है तुम्हारा कलेक्टर से मिलना हुआ था क्या मेटिंग नहीं फादर कल मैं फिर कोशिश करूँगी कलेक्टर डी जी पी या मेनिस्टर अगर इनमें सब किसी ने भी से सीरियस ली लिया तो पी एसी के री टेस्ट को फिर से कंड़क्ट किया जा सकता है इस तरह पहले भी हुआ है तुम्हारे साथ खड़ा होना और तुम्हें आरजे बनाना शायद ये सब मुझे नहीं करना चाहिए था अब ऐसा लग रहा है हमारी सोसाइटी हमिशा से ही ऐसी है बेटी तुम चेनने जाकर वापस अपने काम को री जॉइन कर लो वही तुम्हारे लिए सही होगा हमारी सोसाइटी और लोग बहुत अच्छे हैं फादा लेकिन किसे नहीं मामनी को अपनाने में थोड़ा वक्त तो लगता ही है फादा तुम यहाँ पर खड़ी रहकर अपना और वक्त बरबाद करे हैं जो मुझे पसंद नहीं है जब तुमने एफम पर मेरी कुट्टी की साइड लेके चर्चा शुरू की तो पूरे गाँवाले तुमारे खिलाफ खड़े हो गए थे और अगर उन लोगों को यह पता चला कि तुम ही वो आरजी एंजल हो तो भी कुछ नहीं बदलने वाला है बात को समझो आरजी एंजल यह मेरी कुट्टी का दूसरा कदम है फादा इस नाम का इस्तिमाल करूंगी तब ही बात बनेगी मेरी कुट्टी के नाम से कोई अपॉइंटमेंट नहीं देगा आरजी एंजल के नाम से ट्राइ करें वो कैसे? कलेक्टर मनोज वैद्याना, हो सकता हमारे एफेम सुनते हो, वो हमारे यह के रहने वाले हैं हाँ, वो हो सकता है, अगर उन्हें गेस्ट के तोर पर बुलाने की कोशिश करें तो देखते हैं हाँ यह काम करेगा लगता है वैसे भी यह कलेक्टर सोशेल मीडिया में भावत एक्टिव रहता है तुम एक बर कमिंट तो करो, रिप्लाइज जरूर आएगा लेट सी बहुत गलत किया है अपने, एनी का एक ऐसा भाई है, यह आपने शुपा कर क्यों रखाता दरसल, इस बारे में जोश को मुझसे बेहतर पता है हमने मिलकर सगाई जैसी शुपकारे को पूरा कर लिया, अब इसको रोकना ठीक नहीं होगा वो इस घर के लिए मर चुका है ऐसा बोलो के तो चलेगा, बेज़दी हो जाएगी अपनी जोश गाउवाले और रिष्टेदारों से नजर मिला पाएंगे लोगों को पता चला, ट्रांसजेंडर की फैमली से हमने रिष्टा किया है तो पिता जी, इस मामले में मुझे फैसला करने दीजिए क्योंकि लाइफ मेरी है मेरी बेटी की जिंदे की मत खराब करो हम कुछ भी करने के लिए तैयार हैं देखिया आपके रोने धोने से मेरे पिता जी का गुस्सा शांत नहीं होने वाला है मैं अनी से अकेले में बात करना चाहता हूं ओके, आल कॉल यू बैग गॉर्णिग, मॉर्णिग से आर्जे एंजिल बैठिये अक्सर तुम्हारे प्रोग्राम सुनता हो पर आशा नहीं थी कि तुम ऐसी होगी शल्वे स्टार्ट? शियर, पंदरा मिनिट का टाइम है जो पूछना है पूछो वैसे आम जनता आपसे मिलने के लिए आपके ओफिस के सामने घंटों खड़ी रहती है ऐसे मैं इस इंटर्वे के लिए आपने प्राइरेटी दी वाई? पबलिसिटी के लिए न? तुम अपने सवाल पॉजिटिवे में क्यो नहीं ले जाती? वैसे भी मेरा ओफिस टाइम नहीं है और नहीं जनता के मिलने का समय है इसलिए मुझे नहीं लगता कि इस इंटर्वे के ओफिशल डूटी पे कोई असर पढ़ने वाला है यह रॉंग सर आपके अपॉइंट्मेंट के लिए मैं तीन दिन से आपके ओफिस के सामने वेट कर रही थी जब बात नहीं बनी तो इस इंटर्वे का सहरा लेना पड़ा मैं ज्यादा से ज्यादा लोगों से मिलने की कोशिश करता हूँ वैसे तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है? मैं एंजल नहीं, बलकि मैरी कुटी हूँ मैं खुद ही एक प्रॉब्लम हूँ, जैसा कि आप देख रहे हैं सच कहूँ तो मुझे तुम्हारे अंदर कोई प्रॉब्लम दिखाई नहीं दे रही है इतना ही नहीं, तुम आरजे एंजल के नाम से एक बढ़िया इज़दार काम कर रही हो आजकल ट्रांसजेंडर को लोग उतनी बुरी नजर से नहीं देखते सर हम जैसे लोग प्रॉस्टिटूट्स हो या फिर भीक मांगने वाले लोग हो उन सब की नेगलिजिंस की वज़े आप जैसे लोग ही है, सर क्योंकि परस्ट्रालिटी को दर्शाने वाला एक टूल है अपना शरीर शरीर से इंसान को आखना सही है एक्चली, खुल कर बताओ तुम कहना क्या चाहती हो मेरी कुट्टी अगर तुम्हें कोई परिशानी है तो उससे बचाने के लिए मैं जो कुछ भी कर सकता हूँ अफकोर्स, जरूर करूंगा यह अच्छा रहेगा चार एकड़ की जो जमीन है, अगर तुम उसके नाम पर कर दोगी तो वो लोग शादी के लिए मान जाएंगे तुम्हारे पापा ने फोन करके बताया मुझे तुम यहां शिफ्ट हो गई है, यह उन्हें पता नहीं है और मैं उन्हें बताने वाली भी नहीं जमीन को एनी के नाम पर करवाने के लिए मेरी कुट्टी का मानना ज़रूरी है मुझे तो लगता है कि यह सब वो तुमारी जाएदाद हड़पने के लिए ही कर रहा है भाई, मेरा तो यही कहना है कि इस पे साइन मत करना मेरा भी सेम उपीनियन है मेरी तुम क्यों जाएदाद ऐसे लुटाओगी माना कि तुम्हें कोई फिनांशल प्रॉब्लम नहीं है लेकिन अगर कभी प्रॉब्लम आ गई तो उसमें तो सपोर्ट मेलेगा जाएदाद और पैसा यह मेरी प्रॉब्लम नहीं है मेरा तो बस यही सपना है कि महाबाप मेरी कुटी नाम से मुझे पोकार है इसके अलावा मुझे कुछ नहीं चाहिए वाकिल ज़रा मुझे वो देना याद रखना पैसे से ही पैसा बनता है पेन हाद जूठा है न मैं तुमसे एक बात पुछूँ क्या तुम्हें अब भी उमीद है कि तुम्हें पुली स्पोर्स चॉइन करने का मौका मिल जाएगा और तुम्हारा चेन्ने में जो जॉब था क्या वो तुम्हें मिल सकता है सरा सोच कर देखो इतना बड़ा सैक्रिफाइस क्यों कर रही हो तुम तुम पागल हो गई हो क्या मजह टाउन जाना और एमेले से मिलना है हमारी बात क्यों नहीं समझ रही हो मेरी यो फाइटिंग लोस्ट कॉस नहीं जब तक हारेंगे नहीं तब तक जीतेंगे कैसे हाँ ठीक हाँ हारने तक ऐसे खिलते रहना है ना जलते हैं हलो साबू बोल रहे हैं हाँ बोल रहा हूं बीजी हो क्या मैरी कुटी बोल रही हूं सोचा अगर मैं खुद मिलने आऊँगी तो तुम्हें प्रोब्लम होगी इसलिए फोन किया हम बात कर सकते हैं हाँ बताये ना बोलिये तुमसे एक प्रोमिस करने के लिए फोन किया था मैंने मेरी वज़े से तुम लोगों को कोई प्रोब्लम नहीं होगी तुम उस पूरी जादात को लेलो मुझे नहीं चाहिए है हम लोग ऐसे नहीं है मेरी तुमसे बस एक ही रिक्वेस्ट है जब तुम्हारी शादी हो जाय तो हमेशा खुश रहना और एक बात और तुम्हारे किसी भी जगडे की वज़ा मैं बिलकुल नहीं बनना चाहती I hope you understand Yes Thank you दोबारा फोन करके कभी भी डिस्टरब नहीं करूंगी Wish you all the best Thank you Mary Kutti कोन है? आईए आर्चे एंजल को नहीं Mary Kutti को अपाइंट किया है अब तो ठीक है ना Mary Kutti मैंने तुम्हारा केस पढ़ा था बात में पता चला कि तुम जेनिया नो थोड़ा सा पढ़ने से ही पता चल गया था This is your result Mary Kutti तुम अकेली केंडिडेट हो जो P.A.C के लिए रीटेस देने जा रही हो Mary Kutti जब तुमने उसके खिलाफ आवाज उठाई थी तब गावाले भले ही तुम्हारे साथ ना हो लेकिन आज कई लोग ऐसे हैं जो तुम्हारा पूरा सपोर्ट करते हैं So, all the very best Thank you, sir रैसे ये टेस्ट पास करने के लिए नॉर्मली 40 नंबर चाहिए लेकिन तुम्हारे ट्रांसजेंडर होने के नाते 35 नंबर भी होंगे तो चलेगा उसके बाद तुम अंगले महीने होने वाले फिजिकल टेस्ट में भाग ले सकती हो क्या हुआ? क्या इतना भी कॉन्फिडेंस नहीं है कि तुम 35 नंबर पालोगी? कॉन्फिडेंस की बात नहीं, sir ये ट्रांसजेंडर नाम का जो वर्ड है ने ये आपके मुझसे कैसे निकल जाता है, sir मुझ जैसे लोगों को जब आप आप ओफिशली देखेंगे तो इस दुनिया में एक नई प्रेणा को जन दे सकते है, sir ट्रांसजेंडर के नाम पर मुझे एक भी सुईदानी चाहिए, sir मेरा कहने का मतलब ये नहीं था समझ गई, sir इस टेस्ट में 35 मार्क्स लाने से मैं टेकनिकली पास हो जाऊंगी लेकिन मैं 40 से ज्यादा मार्क्स लाऊंगी तभी फिजिकल टेस्ट में हिस्सा लूँगी ये मेरा प्रामिस है इतने गुस्से की जरूरत है क्या? हाँ है गुड मेरी खुटी अब मेरी समझ में आ गया इसलिए बच्चों से लेकर आज तक मुझ जैसे लोगों ने तुम्हारे साथ जो कुछ भी वर्ताओ किया है उसके लिए मैं माफी मांगता हूँ ये बात मैं सीरियसली बोल रहा हूँ बात वो नहीं सर तो फिर? जिन्दगी में पहली बार मुझ से किसे ने माफी मांगी सर? माफी मांगी म मांगी म मम हुथो taking from home ऀनी म Tür चाय को ये प्रिदा हूँ जनी ज़खाश फिर? जनी गल्स चाय को पहले हूँ जो ने भी लिए प्रितgle हुश्भक प्रिया प्रितल सर सुँए सर सुँए सर सिया सर हाँ सर ठीक है सर दो दिन की मोहलत दीजे सर ओके क्या हुआ सर सियाई साब ने क्यों फोन किया था हमें क्या करना है वो हम ते करेंगे फिजिकल टेस्ट में पास होने के बाद ये जरूरी है कि पुलिस वेरिफिकेशन हो और नहीं तो क्या अगर ऐसे लोग पुलिस में आएंगे तो डिपार्टमेट की बदनामी होगी और ऐसे लोगों को हमें सेलूट मारनी पड़ेगी सर ये ठीक नहीं काउन आने वाला है सर मैं बताया था न तुम्हें अरे बाबरे अरे बाबरे सर बाबरे बाब बाबरे सर, क्या हम उसे ड्रक्स के केस में अंदर करवाते हैं, इसमें वो बुरी तरब हास जाएगी, दूसरे केस में वो निकल जाएगी ऐसे समय में उसके लिए केस क्रिट करना असान नहीं होगा, पर मैं तरीका ढूंड लूँगा लेकिन वो कैसे? तुम मेरी शादी में बिल्कुल मत आना नहीं आओंगे तुम मेरे भाई हो यह साबू के घर वाले जान चुके हैं फिर भी वो मुझे अपने घर की बहु बनाने के लिए तेयार है, यह उनका बड़पन है इसलिए अब तुम कोई प्रॉब्लम क्रियेट मत करना तुम मुझसे दूर रहोगे तो मेरे लिए अच्छा होगा इतना ज़्यादा गुस्सा नहीं करना यह मैंने तुम्हें समझाये था न शादी के बाद थोड़े दिन तक हम यही रहने वाले हैं तो महर्बानी करके कभी हमारे सामने मत आना नहीं नहीं आऊँगे कभी नहीं आऊँगे तुम बेफिकर रहो मेरा एक भाई यह इस बात का मुझे गर्व था पढ़ाने के लिए एडवाइस देने के लिए मेरी हर प्रॉबलम में साथ देने के लिए तुमने ऐसा क्यों किया यह बात तुम थोड़े दिनों में समझ जाओगी पहले जो सपोर्ट तुम्हें अपने भाई से नहीं मिला वो तुम्हें अपने हस्बेंट से मिलेगा लेकिन फिर में तुम अपने पैरों पर खड़े होना बी योरसेल्फ बी बाई योरसेल्फ एनी मुझ में जो भी प्यार है वो सब आज तुम पर ने अचा हो रहे आज मेरे लिए बहुत ही खुशी का दिन है वैसे खुशी के लिए खास वज़े का होना ज़रूरी नहीं है बस एक पॉजिटिव थौट ही काफी है प्रग्राम को शिरू करने के लिए योर वित में आज जी एंजल शादी हो गई फंक्शन अच्छा हुआ था सारे महमान आए थे फोटोस देखना चाहोगी और्फनेज के बच्चों को बिरियानी खिलाई चाहो तो फंक्शन में जाकर खाना खाकर आ सकती हूँ यह कई फिल्म है क्या बज जाके आए जाओ चैपल में यह किसी को पता नहीं चलेगा अलविन तुमारी सिस्टर भी क्या कर रही है प्लस वन टू या थ्री ऐसा गुछ तो कर रही होगी क्यू पुछ रही हो बस ऐसी वल्कम बैक टिदे शो साबू के घर वाले आते ही होंगे ड्रेस चेंज करने गए है और टीचर भी एनी के साथ अभी आ जाएगी उनको अपने इसाब से आने दो मामला अभी वो नहीं है साबू और एनी का घर पहले अच्छी तरह से बस तो जाने दो यह रस्म पूरी हुई तो लगा सिर से बोज उतर गया वैसे लड़कियां बोज नहीं होती है फादर लेकिन मन में चिंता तो रहती है लड़का हो या लड़की हो अगर वो अच्छा है तो गाहाँ वालों को घर वालों को अच्छा ही मानेंगे लेकिन यह सारी बाते बोलकर तुम चर्च जरू आ जाना घर में ही रहकर यह सब पूजा पाठ करना और प्रेयर करना काफी नहीं होता है ठीक है फादर वैसे फादर यहाँ FM में जो प्रोगर्म करती है एंचल वो यहाँ आई है क्या मैंने सुना है वो आशा भवन में रहती है क्यों जाना है कुछ नहीं फादर बस ऐसे ही पूछ लिया क्या तुम उस एंजल से मिलना चाहते हूँ जी हाँ फादर आओ मैं उसके दिल को जानता हूँ वो एनी की भराई के लिए प्रे कर रही और गाना गा रही है उसमें जो टैलेंट है जो क्वालिटी है वो तुमें पता है क्या फिलिप इतना कुछ होने के बाद उसने कभी भी इश्वर के सामने शिकायत नहीं किये ये मैं जानता हूँ ऐसे लोगों का साथ इश्वर आसानी से नहीं छोड़ता है इस पीएसी टेस्ट में वो पास होगी इसकी गैरंटी मैं देता हूँ और वजह है क्योंकि यही उसका लक्ष है और एक ना एक दिन तुम सब उस पर गर्व करोगे आज बहुत ही स्पेशल डे है आरजे को चाहने वालों के लिए क्योंकि आज उनका बर्थ डे है और आज का यह सारा प्रोग्राम एंजल डेडिकेट यू आरजे इंजल को बर्थ डे विश करने के लिए आप फोन कर सकते हैं तो इंतिजार के साथ तुम किसे ढून रही हो मैरी कुटी सारे बच्चे अभी FM स्टेशन पर है और बर्थ डे वाला गाना उन्हों नहीं गाया इस नए जन में मैरी कुटी तुम्हारा फर्स बर्थ डे हम लोग ऐसे सेलिबरेट करेंगे ये ही हमने प्लैन किया था क्यों? कोई शिकायत है क्या? वो बच्चे जानते हैं कि मैं ही आरजे इंजल हूँ उन्हें जानने दो और चाहता हूँ कि धर धरे सब को पता चले चुपाकर रखने से क्या फाइदा तुम कोई खलत काम तो कर नहीं रही हो? ये मिले लिए एक बहुत बड़ा सर्प्राइज है फादर आपका कोई जवाब नहीं एंजल आप बहुत अच्छी एंजल ही मेरी इस काम्याबी की प्रेरिना है तो आप लोग भूलिएगा मत आरजे एंजल को बर्थडे विश करने के लिए 04-86-222-9659 पर कॉल करके उन्हें विश कीजिएगा अब पूरा देश तुम्हें विश करेगा इस जन्द में तुमने जो अपमान सहा है उसे अब खुल कर बता देना बेटी अबी बर्थड़े तुम्हारे बर्डे पर कोई धूमधड़ा का नहीं सर आप यहां किसे फंक्शन के लिए आये क्या मैं फादर को बलाती हूँ नहीं रहने दो मैं यहां मेरी कुट्टी से मिलने के लिए आया हूँ खुशकिसमत हो कि 27 साल के उम्रों में अपना पहला बर्डे सेलिबरेट कर रहे हूँ यह हमारी तरफ से बर्डे का छोटा सा गिफ्ट है मैंनी मैंनी हैपी रिटल्स यह कंट्रोवर्शनल के से इसलिए मैंने खुद ही आकर डिलीवर करने का फैसला किया इसके अलावा इसकी एक और वज़य भी है मेरी कुटी तुमारे P.A.C. रिटन टेस्ट का रिजल्ट आ चुका है यह रिटन टेस्ट देते समय चालेस मार्क से ज्यादा लाने का जो मेरी कुटी का कॉन्फिडेंस था दरसल मैंने उसे तुमारा गुसा समझा जबकि वो आत्म विश्वास था जो तुमारे अंदर भरा हुआ है यू है स्कोर्ड 57 मार्क्स कॉन्ग्रेट्स अब मेरी कुटी बेहिचक फिजीकल टेस्ट के लिए तयारी कर सकती है आज हम सब के लिए गर्व महसूस करने का दिन है स्टेट पुलिस फोर्स में SI सेलेक्शन में किसी शक्स का हिस्सा लिना कोई मामूली बात नहीं होती है इतने सालों से हम जिसे ट्रांसजेंडर के नाम से जान रहे थे वो मेरी कुटी ही SI के लिए सलेक्ट हुई है इसकी उमीद हमारे स्टेट के लोगों ने वैसे की नहीं थे सारी तकलिफों को परदाश्ट करके दिल से मेहनत करके हम कुछ भी करके दिखा सकते हैं यह मेरी कुटी ने साबित करके दिखाया हमें उस पर गर्फ है अगर वो पुलीस बन सकती है तो तुम्हें ढूब के मर जाना चाहिए अगर तुम्हारी बहन मर बन जाए तो यह भी एचिवमेंट होगा ना विहान से गाड़ी चलाओ इश्वर के आशिरवाद से और सभी लोगों के आशिरवाद से मैं प्रार्थना करता हूँ कि वो सफल रहे आमीन इतनी बार उसकी आवाज सुनने के बाद भी मैं उसे पहचान नहीं पाया हमेशा मैंने उससे नफरत ही की कभी उससे प्यार से बात नहीं की अपने बेटे को अगर हमने थोड़ा भी समझा होता तो जिन्दिगी में उसे इतने धक्के नहीं खाने पड़ते मैं सही कह रहाँ गा जो हुआ वो अच्छे के लिए हुआ क्या वो फिर से घर वापस आएगा नहीं वो नहीं आएगा उसने मुझ से कहा है तुम्हारी विलपावर को सच में मैं मान गई तुम्हारी जगे मैं होती तो कब का हार मान गई होती and that calls for a celebration हम इस celebration के लिए कुछ और स्टिजेस पार करने होंगे वैसे तन्नू चनई से वापस कब आएगी चनई से तो वो अब सीधे वेकेशन में आने वाली है तब तक तुम मेरे घर पर आकर रहो न नहीं, मुझे भी बहुत सारे काम है जैसे और किसी को कोई काम ही नहीं है ये बियर की बोतल चुपा कर रखो सामने पलिस चेकिंग हो रही है राइव तो तुम कर रही हो ना तो अपर क्यों रुको रुको गाड़ी साइड में लो मानना पढ़ेगा तुम दोनों फुल मूड में हो चलो नीचे उतरो क्या है जल्दी बताईए है हाह जाओ वहां सहाब बोला रहे है चेक करो चलो फुक मारो अरे-अरे आप लोगों के साथ फी मेल कॉंस्टेबल नहीं है क्या क्या खाए फी मेल कॉंस्टेबल तुम्हें घर से लेकर आना चाहिए फीमेल कॉंस्टेबल चेक करो ए फुको ऐसे नहीं ऐसे बढ़ा उदर फुको लाइसेंस कहा है तुमारा ये टो मात खुट Eva करो समय ने तुमारा लाइसेंस का ए तुमारा लाइसेंस का है तुमारा लाइसेंस का है ठाष् jakiś तुछ ज्यादा यू चल रही हो तुछ इतनी रात को इस तरह दारूपी कर रोड पर क्यो घुम रही हो और इसके साथ ही समय कहा घुम रही हो यह सब बताने की जुरत नहीं है मुझे ओफेंडिंग पुलिस ओफिसर तीन महिने के लिए अंतर करवा दूँगा इसमें कौन सा ओफेंस है सर वो भी बताता हूँ क्या हुआ रहे कार में कुछ नहीं है सर कार में कुछ नहीं तो इसकी पूरी बॉड़ी चेक करनी पड़ेगी फिमेल कॉंस्टेबल तो सुबह आएगी सर फिमेल कॉंस्टेबल नहीं है तो बाकी की कारवाई पुलिस टेशन में करेंगे क्यों नज़्दीक में ही तो आपका घर है न सर तुम्हें यहाँ चेक करेंगे तो मामला यहीँ खत्म हो जाएगा क्यों कोपरेट करोगी नहीं मेरे मत करो अगर इस तरह हम इसे ले जाकर रात में बंद कर देंगे सर तो अपने उपर काबू नहीं रख पाएंगे क्या बोलती हो वहाँ चलें नहीं लेट्स फिनिश टॉफिया यह हुई ना बात वहाँ खड़ी हो जाओ उसे वहाँ रखो और हाथ उपर करो हाथ उपर पुलिस अफिसर पर हाथ उठाती है तेरी तो इतना काफी है आईपीसी सेक्शन वन नाइंटी एट टू सवेंटीनाइन टू नाइंटीफो भी त्री ट्वेंटी त्री यह सब क्या है मैडम तुम जानती हो अभी जो तुमने किया उससे दो गुना ज्यादा तुम्हें दिलाओंगा इसका वादा करता हूँ बहुत समय बात लिए भयापन दोनों को जीप में डालो चलो जीप में बैठो बैठो थैंक यू सर ये मेरी कुटी का केस क्या है केस विड्रो करने के लिए होम डेपार्टमेंट से एक सबमिशन आया है सर वो वो गलब था सर वैसे एक्चली हुआ क्या था सर वो दारू पीकर गाड़ी चला रही थी उसको चेक करने वाले ओफिसर पर उसने हाथ भी उठाय सर केस रिजिटर करने के बाद हमने उसे छोड़ दिया सर ओ इसका मतलब है उसने तुम्हें मारा है नहीं एसाई आयपन को मारा है आयम दव विटनेस तुदा इंसिडेंट साथ में काम करने वाले कर्मचारी को एक औरत मारती रही और तुम चुपचाप खड़े देखते रहे बड़ी शर्म की बात है उसे चू नहीं सकते न केस बन जाएगा सर ओके तो अब तुमें इसमें क्या परिशानी है मेरी कुट्टी ऐसाई सेलेक्शन की प्रोसेस में है इस तरह का केस उस पर असर ढालेगा ये छोटा ऐसा मामला है तो केस विट्रो कर दूँ ये आप क्या कह रहे है सर दारू पिकर बिना लाइसेंस के गाड़ी चलाना और एक पुलीस ऑफिसर पर हाथ उठाना इसे छोटा मामला कह रहे है आप चाहते हैं कि वो डिपार्टमेंट में काम करे मुझे तो ऐसा रगता है कि और हालात ऐसे बन गए थे कि उसे हाथ उठाने के लिए मजबूर होना पड़ा विटनेश भी यही कहते है और ये मेडिकल सर्टिफिकेट भी नकलिया है अगर ये सावित हो गया कि तुमने अपनी पोस्ट का गलत फाइदा उठा कर उस पर ये केस बनाया है तो ये तुमें भारी पर सकता है मैं ये केस विट्रॉ कर रहा हूँ ये अधिकार आपके पास है सर पर आप ऐसा करेंगे तो ठीक नहीं होगा इस केस में पूरा डिपार्टमेंट मेरे साथ है सर मुझे धंकी दे रहा हूँ रिक्वेस्ट कर रहा हूँ एक प्रांसजेंडर अगर डिपार्टमेंट में ऐसा ही बन कर आए तो डिपार्टमेंट का नाम बदनाम हो जाएगा सर क्यों? देखा जाए तो ऐसा कोई शक्स हमारे डिपार्टमेंट में आएगा तो हमारे लिए गर्व की बात है और वैसे भी तुम्हारे जैसे नाकाबिल लोगों से भरे हमारे डिपार्टमेंट में उसके आने से फायदा ही होगा तुम्हें कोई परिशानी है? वैसे भी इस केस को यही पर विड्रॉ करना हमारे लिए बहतर होगा कोट में ये केस कहीं नहीं टिक पाएगा इस बारे में मैंने एडवोकेट से बात भी कर लिया जब फैसला करी चुके हैं तो आपकी मर्जी? सिर्फ मेरी मर्जी नहीं Home Department से इस केस की जो रिपोर्ट आई है I'm supposed to submit the report और मैं वही कर रहा हूँ जो सही है कुझुपाल मैं तुम्हारे खिलाफ एक इंक्वारी भी बिठाने जा रहा हूँ याद रखना Thank you, sir Mr. कुझुपाल मेरी कुटी जैसे काबिल लोग जो ठान लेते हैं उसे करके दिखाते हैं हमें उन्हें मौकाश जरूर देना चाहिए Please don't try to stop her I am I am I am Mary didi, I am आपको फादर बुला रहे हैं कोई लेटर आया हुए आपको आइडी काड़ लाने के लिए बोले मैं भी आती यह लोग जो करोडों की चीटिंग करके देश से भाग जाते हैं उन्हें कोई पकड़ने वाला चाहिए आरे जो सवाल जहां करना चाहिए उसे वहां करो ना यहां क्या दा देखो यही है मैरी कुट्टी लेकिन फादर यह तो आरे यह असली मैरी कुट्टी है शक्त मत करो देदो आपको आइडी काड़ यह लिजे पिन ठीक है मैं चलता हूँ इसे खोल कर देखो बेटी कहीं यह किसी नए केस का मामला तो नहीं है क्या बात है मैं पहली बार अपने नाम से एक लेटर रेसीव कर रही हूँ इसमें चाहे जो भी हो यह मेरी लिए एक अचीवमेंट है अगले मैंने साथ तारी को फिजिकल टेस्ट है यह उसका अंटिमेशन लिटर है इश्वर तुमारा साथ दे रहा है अब विजय निश्चित है को यह आया कर दो काई वह और यह क्या कल से तुम्हारी प्रैक्टिस अच्छी होनी चाहता जाई जाई एक तैनक ये सो मज़ फदर शर। शर। पुलिस यूनिफॉर्म में एक फोटो खीच कर मुझे भेजना मेरी ले इतना काफी है वैसे अब मेरी जिंदगी में कोई कमी नहीं है हम लगोंने ख़बर सुनी, all the best थेतने। वारी आपी आपी। क्ली फिजिकल जैस्ट ना हमा अल भेस्ट तेंक यू अब ही थोड़ा अबदलाव हुने लगा है बीटी साही काना अब आरज एंज लाम की जरुवत है क्या अरे इतना आत्म विश्वास है वो बात नहीं है कल फिजिकल टेस्ट के लिए जाते वक्त आर्जे इंजे नाम की सेकरेट की जरुवत नहीं है सच में ऐसा मुझे लगता है फादर लाइफ मूव्ज ओन लाइफ मूव्ज ओन अगर दुबई चली जाएंगी तो फिर वापस नहीं आएंगी क्या अंजल मुझे नहीं पता जोबन लेकिन अगर वापस आगी तो भी इस तरह नहीं रहेगा इसका क्या मतलब वो कहावत नहीं से नि कि धनुश्य निकला बान कभी वापस नहीं आता बिकज स्थाई कुछ भी नहीं रहता तो इंसान को भी बदलाव लाना ही पड़ता है बदलाव? कैसे बदलाव? खेर जो भी हो जाते से मैं मॉबाइल नमबर देके जाना बहुत दिनों से मांग रहा हूं दो भई का नमबर मैंने भी तक लिया नहीं है ठीक है कुछ भी कोव एंजल तुम्हें सुनके मुझे बहुत खुशी होती है हाँ मुझे भी थैंकी सो मच आल मिस यो पिछले कुछ दिनों में आप लोगों ने जो प्यार मुझे दिया जो इज़त दी जो सुकून दिया उसके लिए बहुत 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 शक्रिया कहीं ने कहीं तो और किसे ने किसे मोड़ पर एक दिन हम जरूर मिलेंगे उसी प्यारी से उमीद के साथ तस इस आर जे एंजल साइनिंग ओफ रॉम मिशिन एफम सी उसन ओल बाबाई कल से तुम्हें इस शोग को लेकर धूम मचाना है तुम्हारा कोई भी रिप्लेस्मेंट नहीं है बिकॉस यू आर दे बेस्ट मेरी आंटी मेरी आंटी अब सब मिलकर आपके लिए प्राधना गरेंगे तैंक यू सो मुच दियर मेरी यू कन दो इट थैंक यू अल दी बेस्ट मेरी तैंक यू सो मुच स्थिफन हम आपके लिए अल दी बेस्थिए यू आपके झाल झाल मैं हमेशा रिष्टेदार और समाज के बारे में सोच कर डरता रहा अपनी इज़ट और अपनी बदनामी के डर से कभी तुम्हें समझी नहीं पाया बेटा मैं तुम्हें प्यार नहीं करता ऐसा कभी सोचना भी मत मुझे में हिम्मत नहीं थी इतने दिनों से तुम अपनी जिन्दगी की लड़ाही अकेले लड़ रहे थे अब मैं तुम्हारे साथ हूँ मेरी कुटी बारोसा बनाये रखना बारोसा बनाये रखनाये धृम्हार liar ug प्रफिजिकल टेस्ट पास होने के लिए आपको आठ स्टेजेस पार करनी होंगी उन में से पांच स्टेज भी पार कर ली तो आप सेलेक्ट हो जाएंगे और जो चार में से एक में भी फेल हो गया तो वो बाहर निकल दिया जाएगा हम बस यही कामना करेंगे कि किसी भी स्टेज में आप कहीं फेलना हो जाएं Best of luck मैं पिछले चार आउंड में पास हो चुकी हूँ अब पांच भी स्टेज बाकी है सव बीटर सत्रा सिकिन में पार किये तो फिजिकल टेस्ट में पास तुन्हें तु कमाल कर दिया पेताजी मिलना या थे थोड़े दिर बाद भी की मुझ से मुझे मेरी कुटे नाम से पुकारा रेली आज का दंति रेली बहुत कहास है आपन विए बद्बन उगिए जा ओध नाम थोड़े जान खांगा पुरे हो जाएगी सारे अर्मान तुझ को तेरी पहचान इसासे दे गे का सारा चाहान तब का बीदादा है सख से वहान हो जाएगी सारे मन जिल्दासा जस्पा है सीने में धिल में तुपा रह जाएगी सारी दुनिया है राग जब तुम बनाएगी खुद की पैचार लड़कर दटकर देना होगा इंतिहा इस इंट्रव्यू को किलियर करने के बाद केरला पुलिस में काम करने वाली पहली ट्रांसजेंडर ऐसा ही तुम होगी आई यू रेड़ी? येस, आई एम अपनी सेक्श्वलिटी को मेरी कुट्टी बहुत ही हिम्मत के साथ सबके सामने लेकर के आई अपनी सेक्श्वलिटी के लिए पुलिस वेरिफिकेशन ओडर है सर ऐसा होगा मैंने कभी नहीं सोचा था रिपोर्ट एक सब्ता में सब बिट करनी है हमारी सारी कोशिशें नाकाम हो गई सर मानना पड़ेगा इसमें बहुत दम है करें दोरमत काम करें अपनी यहां कोई लीगल काम नहीं हो रहा है जो शानमीन करने पड़े बैठिये अप तुम्हारे एसाई सेलेक्शन के लिए इंकोईरी आया हुई है मैं सर्टिफिकेट दूंगा तब ही एसाई बनोगी हाद में रहोगी तो सही पोस्ट रहेगी नहीं तो साइबर सेल में पड़ी रहोगी जो कर रहा हो ना उसे हैसान मानना समझ रही हो मेरे खिलाब रिपोर्ट नहीं कर पाऊगे जानते कारण क्या है मेरे खिलाब कोई केस रिजिस्टर्ड नहीं है और शिकायत भी नहीं यू है नो ग्राउंज तुम्हें क्या लगता है कि तुम जीत गई हो डिपार्टमेंट में आजो एक बार वो हम मर्दों की दुनिया है वहाँ दिखाता हूँ यह मर्दों की दुनिया नहीं सर और नहीं औरतों की काबिल लोगों की दुनिया है रिस्पेक्ट ये मेरी इंटिग्रिटी है अब आप मैंने कुछ नहीं बिगाड सकते हैं मैं आपके नीचे नहीं आपके बराबरी में काम करने वाली हूँ यादे मैंने उस दिन क्या कहा था अच्छे पलिस ओफिसर में क्या-क्या विशेष्टा होनी चाहिए अब टेक्ट मैं वर्ट भीच्ट भीच्टा है मैं मेरी कुट्टी केरल पुलिस के तौर पर मैं शपत लेती हूँ हमारे भारत के समीधान के नियमों का पालन करते हुए अपनी पूरी इमानदारी और निश्ठा के साथ केरल पुलिस का हिस्सा बन कर अपने करतेवों का पालन करूगी आज देश में पहली बार Transgender SI मेरी कुट्टी ने शपत ग्रहन की है ये पुलिस डिपार्टमेंट के इतिहास में पहली बार हुआ है समाज में बदलाव लाने के लिए मुझ जैसे कुछ लोग मिसाल के तौर पर डिपार्टमेंट में होने चाहिए ऐसा मेरी कुट्टी ने बयान दिया है ऐसा है कुण्जु पाल जिस पुली स्टेशन में है उसी पुली स्टेशन में मेरी कुट्टी को पोस्टिंग मिली है येस कॉंग्रेचुलेशन तुम्हारी पहली पोस्टिंग ही एक थाना इंशार्ज के रूप में होई है तुम बड़ी किस्मत वाली हो तैंकियो सेर आज पूरे स्टेट को तुम पर गर्व है तुम एक मिसाल बन गई हो मेरी कुट्टी तुम पुझा करते थी न कि एक अच्छे ट्रांसजेंडर को क्या कहा जाना चाहिए अगर मर्दों को हीरो कहा जाता है तो तुम लोगों को शीरो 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 को शीरो शीरो कर तो कर दो कर 2 मिलने नदिए ी ना, ना, न न, न, सबमयीं न, न, सहरे गा णॉरा आप में से कितने लोग पुलिस टेशन जाते हैं लेकिन अफसोस की बार वहाँ पर कितनों के साथ अच्छा विवहार होता है पुलिस टेशन हर किसी के लिए एक बुरे सपनी जैसा होता है लेकिन अब समय बदल रहा है अब से आपकी सभी समस्यां को सुना और उन्हें सॉल्व किया जाएगा हमारी नई सब इंस्पेक्टर सपता हमें एक घंटा यहां हमारे साथ गुजारेंगे अग से पुलिस टेशन आपका घर होने जा रहा है तो सभी गर्व के साथ स्वागत कीजिये हमारी सब इंस्पेक्टर मेरी कुट्टी का तो सब इंस्पेक्टर मेरी कुट्टी प्रेटन के लिए उन्सपेक्ट इंस्पेक्टर से एंस्पेक्ट इंस्पेक्ट उर्म्राइण और मेरी कुट्टी